हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। अब तक आपने फाइलम कॉर्डेटा पढ़ा था और फाइलम कॉर्डेटा के आपने थ्री सब फाइलम पढ़े। जो फर्स्ट सब फाइलम था उसका नाम आपने पढ़ा हेमिकॉर्डेटा। देन आपने सेकंड सब फाइलम पढ़ा था यूरोकॉर्डेटा, जिसे आपने ट्यूनिकेटा भी कहा था। और जो यूरोकॉर्डेटा थे उसके जनरल कैरेक्टर और उसका क्लासिफिकेशन भी आपने दो कंटिन्यूस वीडियोस में देखा। आज हम third sub phylum of Chordata CEPHALOCHORData के बारे में पढ़ने वाले हैं। और जो सेफेलोकोर्डेटा है उसको आप इस तरह से देख सकते हैं, यानी आज इसके जनरल कैरेक्टर्स के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, हम जो इसके सामान्य लक्षण हैं वो देखते हैं और सामान्य लक्षण जो हैं वो तीस जातियां हैं और ये जितनी भी जातियां इसमें मिलती हैं ये सारी की सारी क्या है, मैराइन इनहेबिटेट में रहती है, सेलो वाटर में निवास करती है। सेलो का मतलब होता है छिछला, उथला हुआ, और उसके आसपास की जो सैंड है वहाँ पर भी ये मिलती हैं। और चूँकि ये मैराइन है और सेलो वाटर में रहने वाली है तो आसपास की जो ज़मीन है उस ज़मीन के अंदर क्या है, ये बिल बना करके रहती हैं। और जो ये बिल बना के रहती है और जब बिलों से बाहर निकलती है ये इन सर्च ऑफ फूड, या मैं कहूँ कि बाहर इनको घूमने का जब निकलने का मन होता है तो ये रात्रि के समय निकलती है, इसलिए इन्हें हम नॉक्टर्नल प्राणी कहते हैं। अगर इनकी आउटर लुकिंग देखें हम तो आप देखोगे कि fish like apparatus, sorry fish like protochordates के समान ये दिखाई देते हैं। और बॉडी की बात करें तो ये पाँच से लेके आठ सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, पारदर्शी होती है और बेलनाकार होती है। तो इनका जो शरीर है वो बेलनाकार, पारदर्शी और पाँच से लेकर आठ सेंटीमीटर लंबा होता है। और पूरे शरीर की बात करें कि वो किस किस में डिवाइड होता है, जैसे कि आपने हेमिकोर्डेट्स के बारे में देखा था कि वही प्रोबोसिस था, कॉलर थी, ट्रंक था, वैसा यहाँ पर नहीं मिलता। और पूरा शरीर जो है ट्रंक और टेल में डिवाइड होता है। ट्रंक का मतलब धड़ होता है और टेल का मतलब पूंछ होती है। तो हम सिर की बात क्यों नहीं करते? सिर की बात इसलिए नहीं करते क्योंकि इन प्राणियों के अंदर सिर होता ही नहीं है।
हेड रीजन जो है वो एब्सेंट होता है, उसकी तरह की स्ट्रक्चर ज़रूर नज़र आती है, लेकिन वास्तव में वो डिस्टिंक्ट हेड की श्रेणी में नहीं आता। इसी वजह से इनकी बॉडी जो है केवल टू पार्ट में डिवाइड होती है, first is trunk and second is tail. और इन जंतुओं की बात करें हम बाह्य कंकाल के बारे में, तो इन सभी प्राणियों या हम सेफेलोकोर्डेट्स की बात करें, सेफेलोकोर्डेट्स जो एनिमल्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, इनके बाहर का जो कंकाल होता है जिसे कि एक्सोस्केलेटन कहते हैं, वो नहीं होता, एब्सेंट होता है। और इसी के साथ में आप देखेंगे कि जो पेयर्ड अपेंडेजेस होते हैं वो भी एब्सेंट होते हैं। पेयर्ड का मतलब जॉइंटेड होते हैं, अपेंडेजेस उपांग होते हैं, और तो ये जो संयुक्त उपांग होते हैं वो इसमें नहीं मिलते, जैसा कि आप कुछ फाइलम में पीछे देख चुके हो जी जिनके अंदर ये प्रेजेंट था। तो तीस जातियां हो गई, समुद्री आवास में रह गई और सैंड बोरोवर हो गई, मछली के समान इन दिखाई देने वाले हो गए, शरीर बेलनाकार हो गया, पारदर्शी हो गया, शरीर जो है धड़ और पूंछ में बटा हुआ हो गया, सिर भाग एब्सेंट है, बाह्य कंकाल एब्सेंट है और संयुक्त उपांग एब्सेंट है। तो ये कुछ जनरल करेक्टर है। इसके बाद में हम अगले जनरल करेक्टर देखते हैं कि इनकी जो एपिडर्मिस होती है, अधिचर्म, वो एकल परतीय होती है और नोटोकोड जो है वो एक्सटेंड होता है एंटीरियर टू पोस्टीरियर, क्योंकि नोटोकोड तो आप जानते हैं कोडेट्स जो एनिमल है उन सभी एनिमल्स का डिस्टिंक्ट करेक्टर होता है। कोडेट्स का जो हम नॉन कोडेट से वेरिफिकेशन डिफरेंसेस निकालते हैं तो थ्री प्राइमरी जनरल करेक्टर देखते हैं जिनमें नोटोकोड भी एक शामिल होता है। तो सेफेलोकोडेट जो प्राणी होते हैं इनका जो शरीर है उसमें आगे वाले भाग से लेकर पिछले भाग तक पूरे शरीर की लंबाई में नोटोकोड उपस्थित होती है। जैसे कि आपने यूरोकोडेटा में देखा था कि केवल टेल तक ही सीमित थी, ट्यूनिकेट्स की बात कर रहे हैं हम। अगर बात करें इनके आहार नाल की, तो आहार नाल जो है वो पूर्ण होती है, यानी आगे से लेके पीछे तक, यानी माउथ टू एनस तक फैली रहती है, कंप्लीट होती है, पूरी तरह से पूर्ण विकसित होती है। ये सीलियरी फीडर्स होते हैं, अर्थात ये जो वाटर करंट होती है उसके द्वारा ये अपने भोजन को, जैसे कि डाइटम्स है, डेस्मिट्स हैं, कुछ और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, उनको छान करके अंदर की तरफ वाटर करंट को जाने देते हैं, तो सिलियरी फीडर होते हैं ये। अगर इनके अंदर श्वसन की बात करें तो श्वसन के लिए विशेष रचनाओं का इसमें अभाव होता है, जैसे कि हमारे अंदर लंग्स होते हैं, ऐसी स्ट्रक्चर इनके अंदर फाउंड नहीं होती। तो फिर रेस्पिरेशन किसके द्वारा करेगा? तो इनका जो पूरा बॉडी है, सिलेंड्रिकल बॉडी जो मैंने बताया और ट्रांसपेरेंट बॉडी जो बताया, ट्रंक और टेल में डिवाइड बॉडी जो मैंने बताया, उसकी जो जनरल सरफेस है, उस जनरल सरफेस के द्वारा ही, यानी जो शरीर की सामान्य सतह है उसके द्वारा ही श्वसन क्रिया इसमें होती रहती है। और यदि ब्लड वेस्कुलर सिस्टम की बात करें, अर्थात रक्त परिसंचरण तंत्र की बात करें, तो इसके जो पिछले दो सबफाइलम आपने पढ़े उनमें आपने ओपन टाइप का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम पढ़ा था हेमिकोर्डेट्स में और यूरोकोर्डेट्स में, अर्थात वहाँ पर ब्लड को कैरी करने के लिए, ब्लड को ले जाने के लिए किसी तरह की विशिष्ट यानी डक्ट्स वगैरह, ब्लड वेसल्स वगैरह नहीं मिल पा रही थी, इसीलिए open close open vascular system उनमें सीन हो रहा था। यहाँ पर ये क्लोज टाइप का वेस्कुलर सिस्टम मिलता है, यानी कि जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है वो क्लोज टाइप होगा, बंद परिसंचरण तंत्र होगा और इसकी शुरुआत सेफेलोकोर्डेट सबफाइलम से होती है। बात करें इनके हृदय की, तो हृदय सबसे बड़ी बात है कि हृदय होता ही नहीं है, केवल ही उसकी जगह क्या है, आ, आ, स्पेशल हम कहें कि ब्लड डोर्सल ब्लड वेसल्स वगैरह है वही आ, उसको पंप करती रहती है, ब्लड आता रहता है जाता रहता है, लेकिन हार्ट जैसी कोई स्ट्रक्चर इसमें सीन नहीं होती। साथ में जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है उसमें जो ब्लड कैरी कर रहा है तो उस ब्लड में अगर पिगमेंट आप ढूंढोगे तो पिगमेंट नहीं मिलेगा, अर्थात हीमोग्लोबिन जैसा कोई पिगमेंट इसमें नहीं मिलेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो श्वसन वर्णक होते हैं, श्वसन वर्णक किसे कहेंगे, जो कि श्वसन में सहायता करता है, या हम कहें कि जो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है one cell to other cell या one place to other place या one side to other side तक, तो वो जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट हमारी बॉडी में जैसे मिलता है वो इनकी बॉडी में नहीं मिलता। और अगर बात करें इनके उत्सर्जन की, तो उत्सर्जन में आप देखिए कि उत्सर्जन जो है प्रोटोनेफ्रिडिया के द्वारा होता है, और प्रोटोनेफ्रिडिया जो नेफ्रिडिया है ये नेफ्रॉन से ही निकला हुआ, यानी हमारे अंदर मेटानेफ्रिक किडनी होती है जबकि इनमें प्रोटोनेफ्रिक किडनी होती है। तो प्रोटोनेफ्रिडिया जो है एक्सक्रीशन में सहयोग करता है। बात करें इनके सेक्सुअलिटी की, तो ये सब एकलिंगी प्राणी होते हैं, और एकलिंगी प्राणी का मतलब आप जानते हैं कि एकलिंगी का मतलब है कि कोई ऐसा प्राणी जिसमें एक ही प्रकार का लिंग मिले, अर्थात एक प्राणी है जिसमें केवल मेल सेक्स ऑर्गन होते हैं तो वो मेल कहलाएगा, जिसमें फीमेल सेक्स ऑर्गन होंगे वो फीमेल कहलाएगा, यानी हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल कंडीशंस नहीं मिलती। तो यूनिसेक्सुअल्स जो होते हैं वो एकलिंगी प्राणी होते हैं, लेकिन हम मानव भी एकलिंगी प्राणी हैं, हायर वर्टिब्रेट्स ज़्यादातर एकलिंगी प्राणी होते हैं।
तो उनमें और इनमें भी डिफरेंस है। और वो डिफरेंस क्या है कि हमारे अंदर जो गोनाड्स होते हैं वहाँ से गोनोडक्ट निकलती है, लेकिन इन प्राणियों में गोनोडक्ट नहीं होती। तो फिर वही गोनोडक्ट नहीं होती तो फिर ये जब यूनिसेक्सुअल है, गोनोडक्ट तो भी नहीं है, तो क्या ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे? तो इसके लिए आप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इसमें बता सकते हैं। और साथ साथ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो होना ही होना है, लेकिन जनरली ये अलैंगिक जनन कर लेते हैं अपना। अगर बात करें हम नर्वस सिस्टम की, तो जो नर्वस स्टेटमेंट है इसका, या मैं तंत्रिका तंत्र की बात करूं या उसकी संरचना की बात करूं या तंत्रिका तंत्र जैसे स्ट्रक्चर की बात करूं, तो ये कान किससे मेडअप होता है? ये जो डोर्सल ट्यूबुलर नर्व कोड होती है या पृष्ठीय नलिकाकार जो तंत्रिका रज्जु होती है, उसी के रूप में यानी उसी के मॉडिफिकेशन से नर्वस सिस्टम जैसी स्ट्रक्चर आपको सीन होती है। यदि हम बात करें इनके डेवलपमेंट की, डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है आप जानते हैं, डेवलपमेंट का मतलब विकास होता है। तो अगर आप विकास की बात करेंगे तो विकास से तात्पर्य यहाँ पर यह है कि भाई ऐसा कोई प्राणी जिनके जीवन की अवस्था में क्या लार्वल स्टेज होती है या फिर डायरेक्टली एडल्ट की फॉर्म में ही उसकी जो संतति है, ऑफस्प्रिंग है, वो वर्त करती है। तो यहाँ पर देखेंगे तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो भी प्राणी बनेगा तो वो किस विदाउट लार्वल स्टेज के बनेगा, मेटामॉर्फोसिस की कोई आवश्यकता नहीं। अर्थात ऐसे प्राणी जो अपने समान ही बच्चे पैदा करेंगे तो उनका डेवलपमेंट क्या होगा, डायरेक्ट होगा। तो प्रत्यक्ष निवे प्रत्यक्ष विकास वाली अवस्था देखने को मिलती है ऐसे प्राणियों में। तो सेफेलोकोर्डेट्स के जो कुछ जनरल करेक्टर थे वो हमने देखे। इसमें जो एग्जाम्पल की बात करें हम तो एग्जाम्पल एक तो आपके पास, आपके सामने लिखा हुआ है एम्फियोक्सस और दूसरा लिखा हुआ है एसिमेट्रॉन। और इन्हीं के आधार पर ये जो दो एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं, इन दोनों एग्जाम्पल को आप स्टडी करेंगे सेफेलोकोर्डेट्स में, और जो सेफेलोकोर्डेट्स है उसमें एम्फियोक्सस और एसिमेट्रॉन के आधार पे ही दो तरह की क्लास आप पढ़ेंगे, जो कि अगले वीडियो में आप देखेंगे। तो कुछ मेन मेन करेक्टर थे सेफेलोकोर्डेट्स के, तो उन मेन मेन करेक्टर्स को आपने देखा और ये जो करेक्टर्स आज आपने सीन किए और सुने, तो इनको आप एग्ज़ाम दृष्टिकोण से तैयार कीजिए और अपने क्लासिफिकेशन वाले टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि हर क्लास में जो आप जैसे भी आगे स्टडी करेंगे तो वहाँ पर आपको क्लासिफिकेशन का नॉलेज बहुत ज़रूरी है। तो सेफेलोकोडेट्स के जनरल करेक्टर के बाद में जैसा कि आपने इसमें देखा कि तीस जातियाँ होती है, उन तीस जातियों को हम किन किन वर्गों में रखें और किस प्रकार से रखें, या फिर वो तीस जातियाँ जो हैं वो पूर्व में पढ़ाए गए, स्टडी किए गए हमारे जो दो सब फाइलम थे, यूरोकोडेटा और जैसे कि आपने ट्यूनिकेटा भी कहा था, और उसके अलावा हेमिकोडेटा, यानी बेलेनोग्लोसस वाला सब फाइलम, एक हार्डमानिया वाला, हार्डमानिया के साथ में आपने बोट्रिलस वगैरह कॉलोनियल भी पढ़े थे, सायोना पढ़ा था। तो हार्डमानिया, बेलेनोग्लोसस और एम्फियोक्सस, ये तीन जो है टिपिकल एग्जाम्पल हैं थ्री सब फाइलम ऑफ कॉर्डेट्स के। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, three sub phylums most well known examples are Balanoglossus in Hemichordata, Urochordata में आपने स्टडी किया था हार्डमानिया, ये टिपिकल एग्जाम्पल है। और आज हमने सेफेलोकोडेट्स में जो मेन एग्जाम्पल है वो है एम्फियोक्सस। अब इनमें से एम्फियोक्सस तो किस आ, में रखा जाएगा, कौन से क्लास में रखा जाएगा, और जो आपका एसमेट्रॉन है वो किस क्लास में रखा जाएगा, तो इन दोनों के आधार पर हम इसका सेफेलोकोडेट्स जो हैं इनका क्लासिफिकेशन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और कॉर्डेट्स जो हैं इनके तीनों सब फाइलम को कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को thank you, धन्यवाद।